बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपके अपनी YouTube channel Agro Tech Study में। और बच्चों मैं हूं अरविंद यादव, फिर मैं हाजिर हूं 12th Agriculture की क्लास लेकर। बच्चों सब्जेक्ट है आपका क्रॉप प्रोडक्शन एंड हॉर्टिकल्चर और चैप्टर का नाम है औषधीय पौधों की उत्पादन तकनीक। बच्चों यह चैप्टर नए ब्लूप्रिंट के आधार पर आपका 4 नंबर का आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला है। और बच्चों खुशी की बात तो ये है कि 4 ही ओटी इस चैप्टर से पूछे जा रहे हैं। अगर आपने वीडियो को अंत तक देखा तो 4 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। बच्चों आपने 4 नंबर पूरे कर लेंगे तो ये बहुत बड़ी बात है बच्चों के 4 ओटी इस चैप्टर से पूछे जा रहे हैं और 4 ओटी के आधार पर ही ये वीडियो मैंने आपको बनाया है। ठीक है बच्चों, चलिए देर ना करते हुए हम इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो बच्चों सबसे पहले हम जानते हैं सफ़ेद मूसली के बारे में। तो सफ़ेद मूसली का वानस्पतिक नाम क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम होता है। क्या होता है बच्चों? क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। ये ऐसा पॉइंट है कि इसको हमको याद करना होगा। ठीक है बच्चों, वानस्पतिक नाम क्या है? क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। बॉटनिकल नेम का तरीका आपको बता चुका हूँ कि इसके नीचे अंडरलाइन करना अति आवश्यक होगा। ठीक है, चलिए दूसरा बिंदु है बच्चों, सफ़ेद मूसली को सोने की जड़ वाली फसल कहते हैं। बिल्कुल, सफ़ेद मूसली को दूसरे सोने की जड़ वाली फसल इसको कहा जाता है। तीसरा पॉइंट है बच्चों, सफ़ेद मूसली एक कंदीय फसल है। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिंदु है बच्चों, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि सफ़ेद मूसली कौन सी फसल है। तो ध्यान रखना, सफ़ेद मूसली एक कंदीय फसल है। कौन सी है? ट्यूबर क्रॉप्स है। ठीक है ना। चलिए चौथा बिंदु है बच्चों, सफ़ेद मूसली को छीलने के बाद सुखाना चाहिए। बिल्कुल, सफ़ेद मूसली को पहले जैसे ही उखाड़ कर लाकर उसको छीलें और छीलने के बाद उसको सुखाया जाता है और सुखाने के बाद इसको खैर पीसा भी जाता है, इसका पाउडर भी बनाया जाता है जनरली। और इसके पाउडर का उपयोग जो है यौन विकारों में या शिथिलता दूर करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ये भी थोड़ा आप लोग याद रखेंगे, है ना। पांचवा पॉइंट है बच्चों, सफ़ेद मूसली में सैपोनिन तत्व पाया जाता है। सैपोनिन जो एक आप इसमें कह सकते हैं जो तत्व होता है, यही सबसे महत्वपूर्ण होता है। यही विभिन्न प्रकार की जो बीमारियां हैं उनसे लड़ने की क्षमता इसमें होती है सैपोनिन पाए जाने के कारण। और यही आप कह सकते हैं जो मैं आपको बता रहा था यौन विकार एवं शिथिलता दूर करने के लिए यही सबसे ज़्यादा मुख्य होता है। ठीक है ना, इसको विशेष याद रखना आप, सफ़ेद मूसली में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो सैपोनिन तत्व पाया जाता है। ठीक है, चलिए सफ़ेद मूसली का कुल लिलेसी है। ये तो बच्चों को याद ही होगा कि सफ़ेद मूसली का कुल कौन सा है, लिलेसी। ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए बच्चों।
अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल से पढ़ते हैं, अगर आपको कहीं भी कोई डाउट होता है, कहीं भी किसी को कोई प्रॉब्लम आती है, तो आप हमारे number seven two two four double zero two six two eight पर या six two six one one four eight four one four पर कॉल करके या व्हाट्सअप करके जो भी आपका डाउट है उसको क्लियर कर सकते हो। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट बिंदु की ओर। नेक्स्ट है बच्चों ईसबगोल का वानस्पतिक नाम। ईसबगोल का वानस्पतिक नाम है प्लांटेगो ओवाटा। क्या नाम है? प्लांटेगो ओवाटा। ठीक है ना, अंडरलाइन के विशेष याद रखें, अन्यथा आपका बॉटनिकल नेम गलत माना जाएगा। ठीक है, चलिए ईसबगोल का कुल की बात करें तो ईसबगोल का जो कुल है वो है आपका प्लांटाजिनेसी। ईसबगोल का जो फैमिली है वो है प्लांटाजिनेसी। ठीक है, तो याद रहेगा बॉटनिकल नेम के हिसाब से, क्योंकि नाम है प्लांटेगो ओवाटा और कुल कौन सा है? प्लांटाजिनेसी, मतलब प्लांटेगो प्लांटा आपको याद रहेगा। ईसबगोल का औषधीय गुण बीजों एवं उनसे प्राप्त भूसी में होता है। बच्चों ईसबगोल जो होती है ना, औषधीय गुण, उसमें औषधीय गुण जो होता है ना, इसके बीज जो पाए जाते हैं, बीजों को, बीजों से ही भूसी बनाई जाती है और भूसी ही इसका मुख्य औषधीय गुण का है। इसकी भूसी मोस्टली विभिन्न प्रकार के रोगों में इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए दसवां बिंदु है बच्चों ईसबगोल की बीज दर। तो ईसबगोल की बीज दर होती है 10 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। कितनी होती है? 10 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर इसकी उपज, सॉरी बीज दर होती है, सीड रेट। एक हेक्टेयर में लगभग 10 से 12 किलो बीज चाहिए। ग्यारहवां पॉइंट है बच्चों ईसबगोल के लिए बलुई मिट्टी सर्वोत्तम होती है। बिल्कुल आप बलुई दोमट भी लिख सकते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, कोई भी औषधीय वाली आपकी फसल हो, अगर मिट्टी आपकी पूछी जाए ओटी में तो आप आंखें बंद करके लिख लें बलुई दोमट मिट्टी। सभी औषधि वाली फसलों के लिए बलुई दोमट मिट्टी सर्वोत्तम मानी जाती है। ठीक है, बारहवां बिंदु है बच्चों अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम। सब जानते हैं अश्वगंधा का बॉटनिकल नेम विथानिया सोमनीफेरा है। क्या है? अश्वगंधा का वानस्पतिक नाम विथानिया सोमनीफेरा है, ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट है तेरहवां बिंदु बच्चों, अश्वगंधा के बीज जहरीले होते हैं। अश्वगंधा के बीज क्या होते हैं? जहरीले होते हैं। अगर बीज का उपयोग कर लिया गया तो वो विष उत्पन्न करते हैं, जिससे मृत्यु भी हो सकती है। इसके यूज नहीं करना चाहिए बीज। अश्वगंधा की बीज दर 8 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। कई बार बच्चे कंफ्यूज आते हैं ईसबगोल की बीज दर और अश्वगंधा की बीज दर, तो याद रखें ईसबगोल की 10 से 12 किलोग्राम और अश्वगंधा की बीज दर 8 से 12 किलोग्राम। अगर 10 से 12 किलोग्राम भी आप अश्वगंधा की बीज दर करते हो तो भी भाई गलत नहीं मानी जाएगी। ठीक है ना, प्रति हेक्टेयर में होती है, ये आपको तो अच्छी तरह ये याद ही होगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर।
बच्चों नेक्स्ट है अश्वगंधा का कुल। तो अश्वगंधा का कुल है सोलेनेसी। कौन सा है आपका? अश्वगंधा का जो फैमिली है वो है सोलेनेसी। सोलवा बिंदु है बच्चों, अश्वगंधा का संपूर्ण पौधा औषधीय महत्व का होता है। बिल्कुल अश्वगंधा का कंप्लीट प्लांट जो होता है ना वो कौन सा है? औषधीय महत्व का। तो पूरा का पौधा का जो जनरली हम देखा जाए तो पूरा पौधा इसका उपयोग हम औषधि के रूप में कर सकते हैं, चाहे पत्ती हो, तना हो, जड़ हो या बीज हो, कुछ भी। अब बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं सर आपने बताया था अभी कि इसके बीज तो जहरीले होते हैं। जहरीले होते हैं लेकिन खाने के रूप में इसका प्रयोग नहीं करते हैं बीजों का। इसका उपयोग जनरली कहीं घाव वाव है तो वहाँ पर इसका उपयोग कर सकते हैं, तो वहाँ पर इतना ज़्यादा इसका प्रभाव नहीं होता। वैसे और भाग उसको खा सकते हैं, औषधि के रूप में प्रयोग तो करना ही करना है उसका। नेक्स्ट है सत्रह पॉइंट, भारत में हल्दी की पैदावार दक्षिणी भारत में अधिक होती है। बिल्कुल भारत में अगर हम बात करें हल्दी की पैदावार की तो सबसे ज़्यादा दक्षिणी भारत में अधिक होती है। दक्षिणी भारत में जैसे हम बात करें कर्नाटक है, तमिलनाडु है, केरल है, तो इन राज्यों में सबसे ज़्यादा हल्दी का उत्पादन किया जाता है। उत्पादन तो आपके उत्तर प्रदेश में भी होता है और भी जगह मध्य प्रदेश में भी किया जाता है। तो सबसे ज़्यादा की जब बात आती है तो भारत में आपका दक्षिणी भारत में माना जाता है, ठीक है ना। चलिए हल्दी का वानस्पतिक नाम की बात करें तो हल्दी का वानस्पतिक नाम बच्चों करक्यूमा लोंगा है, करक्यूमा लोंगा है। कई जगह बच्चों करक्यूमा डोमेस्टिका भी आपको मिल जाएगा, तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। करक्यूमा डोमेस्टिका, क्योंकि डोमेस्टिका या लोंगा जो क्या है ये जाति हैं और आपकी करक्यूमा क्या है, यही एक वंश है। कोई भी वानस्पतिक नाम दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, आप जानते ही होंगे, वंश प्लस जाति। तो वंश कभी नहीं बदलता है, जातियां बदलती रहती हैं, लोंगा है, डोमेस्टिका है, तो कंफ्यूजन बिल्कुल आपको नहीं होना चाहिए, दोनों ही सही है। अमलापुरम हल्दी की महत्वपूर्ण किस्म है बच्चों, अमलापुरम हल्दी की महत्वपूर्ण किस्म है। और भी वैरायटी हैं इसकी जो कि महत्वपूर्ण है, वो मैं आपको आगे नेक्स्ट पॉइंटों में मैंने जोड़ रखा है, इसलिए आप लोग यहाँ पे सिर्फ अमलापुरम याद रखें, आगे और वैरायटी जो इसकी महत्वपूर्ण होंगी वो आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है ना बच्चों। चलिए हल्दी की उपज 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। बिल्कुल हल्दी की जो उपज होती है सूखी हल्दी की लगभग 40 से 50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। अगर गीली हल्दी की बात करें, गीली हल्दी की ज़्यादा होती है, लगभग 200 से 250 क्विंटल आपको गीली हल्दी की उपज हो जाती है। आपको पता है हल्दी तो आपने देखी होगी गांठों के रूप में, या हल्दी हम जो उपयोग करते हैं इसकी जड़ जो होती है ना, जड़ सुखा लेते हैं और फिर उनको पीसा जाता है, सब जानते होंगे जनरली इस बात को। तो हल्दी का कुल जिंजेबरेसी है, बिल्कुल हल्दी और अदरक दोनों का कुल बच्चों जिंजेबरेसी, ये आपको थोड़ा सा याद आना चाहिए। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे बच्चों। नेक्स्ट है आपका लहसुन का वानस्पतिक नाम। लहसुन का वानस्पतिक नाम एलियम सटाइवम है। क्या है आपका? एलियम सटाइवम है। लहसुन की कुल की बात करें, लहसुन या प्याज भी हम जहाँ पर रखते हैं तो प्याज का भी आपका कुल एमरलिडेसी होता है। क्या होता है? एमरिलिडेसी आपका लहसुन या प्याज का कुल होता है। एक और इसका कुल है, ध्यान रखना है, एलिएसी भी इसका कुल होता है, ध्यान रखना, कंफ्यूज आपको बिल्कुल नहीं होना है। एक कुल दूसरा नाम भी है उसका एलिएसी, ठीक है ना, ध्यान रखना थोड़ा सा।
चौबीस है बच्चों, लहसुन में गंध एलिन रसायन के कारण होती है। लहसुन में जो गंध आती है ना, हम देखते हैं लहसुन आपने देखा भी होगा, वाइट कलर का होता है जो पोथी बोलते हैं, तो उसमें गंध आती है। तो गंध का कारण है एलिन रसायन। एलिन रसायन उसमें पाया जाता है, उसके कारण वो गंध आती है। हाई ब्लड प्रेशर, उच्च रक्तचाप के लिए अश्वगंधा लाभप्रद होता है। बिल्कुल हाई अगर ब्लड प्रेशर हो जाता है, अगर आप लहसुन का उपयोग करते हैं तो ये काफ़ी लाभप्रद माना जाता है। छब्बीसवां पॉइंट है बच्चों, बच के पौधे का राइजोम भाग औषधीय महत्व का होता है। बिल्कुल बच एक प्लांट्स होता है, इसका उपयोग औषधि के रूप में करते हैं और इसका राइजोम भाग, राइजोम भाग बोले तो नीचे ट्यूबर्स जो पाया जाता है उसका उपयोग औषधीय महत्व का माना जाता है, या औषधीय महत्व, उसका ही उपयोग औषधि के रूप में हम लोग करते हैं। बच का कुल अरेसी है बच्चों, ये याद रखना, बच की जो फैमिली है वो कौन सी है, अरेसी है, ध्यान रखना। नेक्स्ट है अट्ठाईसवां पॉइंट बच्चों, लहसुन के एक कंद के अंदर छः से पचास क्लोव्स होते हैं। क्लोव्स तो आप जानते होंगे, हिंदी में क्लोव्स को पोती कहा जाता है। एक लहसुन की अगर हम बात करें तो उसमें लगभग छः से लेकर पचास तक उसमें क्लोव्स रहते हैं। छः से कम नहीं होते और पचास से अधिक नहीं होते, ये जरूर याद रखें। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि छः से पचास मतलब पचास होते हैं क्या, नहीं होते भाई, पचास तो तीस चालीस होते हैं, किसी में बीस पच्चीस होते हैं, समझ रहे हैं ना बात को, ये बात है। बच की उपज सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर होती है। बच की उपज कितनी होती है बच्चों, बच की उपज लगभग सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर तक, क्योंकि राइजोम इसका औषधीय महत्व वाला भाग होता है तो हम उसी की राइजोम की ही बात करते हैं, तो उसकी उपज लगभग सौ कुंटल प्रति हेक्टेयर उपज तक मिल जाती है। चलो बच्चों बढ़ते हैं हम आगे। तो नेक्स्ट है आपका सफ़ेद मूसली को दूसरा शिलाजीत कहते हैं, याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट है, सफ़ेद मूसली को दूसरा शिलाजीत कहा जाता है। इकतीसवां पॉइंट है बच्चों, सफ़ेद मूसली की बुवाई हेतु क्राउन युक्त फिंगर का प्रयोग करते हैं। क्राउन युक्त फिंगर्स क्या होते हैं बच्चों, इसका जो कंद होता है ना, इसके कंद को उखाड़ कर क्राउन युक्त होता है। क्राउन मतलब इसमें शाखाएं टाइप की निकली होती हैं, फिंगर नुमा होती हैं, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि इसकी बुवाई के हेतु क्राउन युक्त फिंगर्स का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है आपका बत्तीसवां पॉइंट है बच्चों, सफ़ेद मूसली को सोने की जड़ों वाली फसल के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल सफ़ेद मूसली को पहले ही बता चुका हूँ मैं आपको, सफ़ेद मूसली को सोने की जड़, सोने की जड़ मतलब गोल्ड की रूट कह सकते हैं, की वाली फसल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण फसल है औषधि के रूप में। इसका उपयोग मैं आपको बता ही चुका हूँ कि यौन विकार एवं शिथिलता को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। आ, बहुत सारे बच्चे नहीं समझ रहे हो तो मैं बता देता हूँ आपको, सेक्स रोगी जो होते हैं ना, सेक्स रोगी जिनको प्रॉब्लम होता है ना, तो उनके लिए स्पेशली इसका उपयोग, पाउडर का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखें हैं। चलिए अब बढ़ते हैं हम आगे। तैंतीसवां पॉइंट जो है बच्चों, ईसबगोल की भूसी में म्यूसिलेज नामक एंजाइम पाया जाता है। बिल्कुल ईसबगोल की जो भूसी होती है ना, इसकी भूसी में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? म्यूसिलेज। जिसे आपने भिंडी देखी है ना, भिंडी में चिपचिपापन होता है ना, आपने देखा होगा भिंडी में चिपचिपा, वो म्यूसिलेज के कारण ही होता है। और भूसी ईसबगोल की, उसमें भी म्यूसिलेज नामक एंजाइम आपका पाया जाता है। बच्चों, ईसबगोल के बीजों में 25 से 30 प्रतिशत भूसी प्राप्त होती है। कितने प्रतिशत? ईसब के, ईसबगोल जो होता है उसके बीजों से लगभग 25 से 30 प्रतिशत भूसी अपन को प्राप्त हो जाती है। पैंतीसवां पॉइंट है बच्चों, ईसबगोल के उत्पादन में भारत का पहला स्थान है। बिल्कुल, सबसे ज़्यादा उत्पादन की बात करें तो ईसबगोल का कहाँ पर होता है? हमारी इंडिया में सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन होता है। चलिए बच्चों, अब बढ़ते हैं हम आगे नेक्स्ट बिंदु की ओर। नेक्स्ट है आपका छत्तीसवां पॉइंट बच्चों, Jawahar ashwagandha. Jawahar ashwagandha two W S R, यह अश्वगंधा की प्रमुख किस्म है। याद रखें, जवाहर अश्वगंधा दो और डब्ल्यू एस आर, ये दोनों वैरायटी अश्वगंधा की हैं, ये आपको याद रखना होगा। वेरी इंपॉर्टेंट है ये जो इतने भी पॉइंट है लास्ट वाले बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये पूछे ही जाते हैं। हल्दी का मूल स्थान बच्चों, हल्दी का मूल स्थान भारत है। निहारिका कस्तूरी अमलापुरम, मैं आपको बता रहा था कि अमलापुरम ही नहीं बल्कि निहारिका कस्तूरी ये दोनों और अमलापुरम ये हल्दी की बिल्कुल प्रमुख किस्म है, इनको पूछा जाता है। कई बार निहारिका कस्तूरी पूछ ली जाती है, इसलिए मैं आपको बार बार इनको लेकर आया हूँ, इसलिए आप इनको याद जरूर रखेंगे। नेक्स्ट है पर्णदाय एवं लीफ स्पॉट, दो रोग हैं बच्चों, पर्णदाय एवं लीफ स्पॉट हल्दी के प्रमुख रोग हैं। बिल्कुल याद रखना है आपको, कंफ्यूज बिल्कुल होना नहीं है और भूलना इनको तो कतई नहीं है, ठीक है। सुरभि एवं सुप्रिया, बच्चों सुरभि एवं सुप्रिया अदरक की प्रमुख किस्म है, याद रखें सुरभि सुप्रिया अदरक की प्रमुख वैरायटियां। बच्चों इकतालीसवां पॉइंट है एक्लिप्टा एल्बा भृंगराज का वैज्ञानिक नाम। ये तो आप जानते होंगे कि एक्लिप्टा एल्बा भृंगराज एक औषधि वाला आपका पौधा होता है, उसका ये बॉटनिकल है, ठीक है बच्चों। तो आपको 41 पॉइंट्स मैंने इस वीडियो में इस चैप्टर से रखे हैं बच्चों, इनसे बाहर नहीं जाएगा, आप लोग याद रखें इनको। और चार ओटी पूछे जा रहे हैं बच्चों, चार ओटी अगर आपको कंप्लीट करना है तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर यहाँ तक वीडियो आपने देखा होगा तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए, वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगता तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है बच्चों। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको नए वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे, ठीक है बच्चों। चलिए अब दोस्तों आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।